हेलो बच्चों, मैं हूँ छाया खेलवार, आप लोगों के Biology फैकल्टी। स्वागत करती हूँ आपके ABHIPSA एजुकेशन फॉर एक्सलेंस पर। तो बच्चों, अब तक हमने क्या जाना? अब तक हमने बहुत ही मज़ेदार टॉपिक्स के साथ स्टार्ट किया था एमनियोसेंटेसिस के बारे में, लैक ओपेरॉन के बारे में। आज हम कुछ नया मज़ेदार टॉपिक पढ़ने वाले हैं बच्चों, जो कि आपके जीवन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। ये जो महत्वपूर्ण टॉपिक है आपकी पूरी लाइफ के लिए बहुत ही ज़्यादा और आपके आने वाले संतानों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा ही महत्वपूर्ण होगा। यानी कि एक ऐसी टॉपिक्स होती है बच्चों जो आपके शरीर के से रिलेटेड होती है, यानी कि आपके शरीर से रिलेटेड होने वाली ये महत्वपूर्ण जानकारी होने वाली है। तो इसे आप ध्यान से देखें, बहुत ही अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। तो जैसा कि आपको सभी को पता है बच्चों, परिवार नियोजन ये हमारा आज का टॉपिक होने वाला है। परिवार नियोजन यानी कि जन्म नियंत्रण। परिवार नियोजन या जन्म नियंत्रण क्या होता है, आप तो सभी जानते हैं कि हर घर में पहले के टाइम पे क्या होता था, इतने सारे बच्चे उत्पन्न करते थे, यानी कि बहुत सारे बच्चे उत्पन्न करते थे, जिससे क्या होता था, जनसंख्या वृद्धि बहुत ही तेज़ी से बढ़ती जा रही थी। तो जनसंख्या अगर वृद्धि तेज़ी से बढ़ेगी तो सीधी सीधी बात है, उत्पादक जो हो रहे हैं वो बहुत ही जल्दी से समाप्त हो जाएंगे, है ना। लोग उसका जो सोर्सेस आ रहे हैं वो क्या होगा, धीरे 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 खत्म होते जाएगी। भाई जनसंख्या वृद्धि ज़्यादा हो गई, सोर्सेस हो जाएंगे कम, है ना। तो वैसे में क्या हो जाएगी, ज़िंदगी में सिर्फ और सिर्फ परेशानियां ही आती जाएगी। इसीलिए जन्म दर को थोड़ा कंट्रोल करना भी ज़रूरी होता है, ठीक है। यानी कि जनसंख्या को नियंत्रित करना बहुत ही ज़रूरी है, जिससे वजह से अभी सरकार ने तो विभिन्न विभिन्न नियम लागू कर दिए हैं, जैसा कि आपको सभी को पता है, ठीक है। तो आप समझिए, ये जो जन्म नियंत्रण है, पहले के टाइम लोग कैसे कंट्रोल करते होंगे। पहले के टाइम लोग नहीं, महामारियां जो आती थी वो कंट्रोल कर देती थी। क्या आते थे, कभी प्लेग आ गया था, अभी देख रहे हैं हाल ही में हमारा सिचुएशन क्या हुआ था, कोरोना वायरस आ गया था। कोरोना वायरस ऐसा महामारी पैदा कर दिया कि जो अभी इतने सारे जो लोग थे अनकंडीशनल में लोग ख़त्म होते जा रहे थे, ख़त्म होते जा रहे थे। सभी को पता है ये जो कोरोना वायरस आया, सभी को सभी को मृत्यु बहुत ही ज़्यादा प्राप्त हुई, यानी कि मृत्यु को लेकर के आया। यह महामारी ऐसा था कि बहुत ही लोग इसमें मर रहे थे, ठीक है। तो ये जो महामारी है, एक प्रकार से देखा जाए तो आया कैसे है, जनसंख्या को कंट्रोल करने के लिए ही आया है। लेकिन देखिए, ये तो अचानक हुआ, ये पहले के टाइम में बहुत होता था जिसकी वजह से जनसंख्या कंट्रोल होती थी। वो अभी जो है बीच में जो अचानक से आया वो हम उसकी बात नहीं करेंगे क्योंकि वो अचानक से आ गया है।
ठीक है, तो इसके द्वारा भी जनसंख्या नियंत्रित हुआ है। लेकिन इसके पहले ही गवर्नमेंट ने जनसंख्या को नियंत्रित करने के लिए बहुत ही रूल ला दिए। रूल अर्थात एक डिवाइस ला दिए हैं। डिवाइस जो है वो क्या करेगी, जनसंख्या को कंट्रोल करने का कार्य करेगी। तो चलिए देखते हैं, हम एक एक डिवाइस के बारे में समझेंगे कि किस प्रकार से हम जनसंख्या को कंट्रोल कर सकते हैं। ठीक है, तो ये जो जनसंख्या को कंट्रोल करने की जो अलग अलग विधि है, आप इसे बहुत ही अच्छे से समझ सकते हैं। ठीक है, आप लोगों को भी ये सारी चीज़ें बता सकते हैं कि आप जन्म को इस तरीके से नियंत्रित कर सकते हैं। यदि किसी को भी बच्चा नहीं चाहिए, है ना, किसी को और भी बेबी प्लान नहीं करना है, तो आप इस मेथड के द्वारा उसे बता सकते हैं। ठीक है, या खुद भी जानकारी रख सकते हैं। तो जन्म नियंत्रण की जन्म नियंत्रण की हम बात करें तो दो विधि होती है। जन्म नियंत्रण की दो विधियां होती है। एक होता है जिसे हम कहते हैं बच्चों प्राकृतिक विधि कहते हैं, दूसरे को हम कहते हैं बच्चों कृत्रिम विधि कहते हैं। एक को हम कहते हैं क्या, प्राकृतिक विधि कहते हैं। देखिए, जन्म नियंत्रण की दो विधि होती है, एक होती है प्राकृतिक विधि होती है और दूसरी जो होती है उसे हम कृत्रिम विधि कहते हैं। एक को हम क्या कहेंगे, प्राकृतिक विधि कहेंगे और दूसरे को हम कहेंगे कृत्रिम विधि कहते हैं। तो प्राकृतिक विधि का अर्थ होता है नेचर, यानी कि प्राकृतिक तरीके से हो जाए, इसमें हम कुछ ना करें। ठीक है, उसका मानव के द्वारा जो उत्पन्न डिवाइस है उसका हम यूज़ ना करें, वो नेचुरल तरीके से हो जाए हमारे द्वारा। ठीक है, उसे हम क्या कहेंगे, प्राकृतिक विधि कहेंगे। कुछ ऐसी विधियां होगी जो मनुष्य द्वारा बनाई गई होगी, ऐसी डिवाइस को हम कहेंगे क्या, कृत्रिम विधि कहेंगे। चलिए देखते हैं प्राकृतिक विधि के अंतर्गत क्या क्या चीजें आती है। जैसे आवधिक संयम, लय विधि भी कहते हैं इसे, बाह्य स्खलन कहते हैं इसे, स्तनपान अनार्तव, यानी कि ये सारी विधि प्राकृतिक विधि के अंतर्गत आती है। हम कृत्रिम विधि की बात करें तो कृत्रिम विधि के अंतर्गत क्या होता है, मुख्य निरोधक गोलियां होती है, शुक्राणु अंडाणु को निषेचन से रोकना होगा, यानी कि हम बात करें मुख्य निरोधक की गोलियां शुक्राणु अंडाणु को निषेचन से किस प्रकार रोकें, चिकित्सकीय गर्भ समापन की विधि क्या होती है। ठीक है, तो ऐसा हम समझे कि तीन अलग अलग ये विधि होती है। हम device, condom, diaphragm, femidom, vasectomy, tubectomy, ये सारी विधियां होती है, जिसमें से इंपॉर्टेंट आपको जो पढ़नी है वो है आपका क्या, तो सबसे पहले समझते हैं प्राकृतिक विधि के बारे में। तो प्राकृतिक विधि, जैसा कि हमने पहले ही जाना कि प्राकृतिक विधि के अंदर होता है आवधिक संयम या लय विधि। प्राकृतिक संयम यानी सॉरी आपके आवधिक संयम या लय विधि का अर्थ क्या होता है बच्चों, आवधिक लय या संयम का अर्थ होता है आप के बीच, यानी कि पुरुष और स्त्री के बीच, यानी कि निषेचन की यदि वो प्रक्रिया कर रहा है, यानी कि वो संभोग की प्रक्रिया वो कर रहा हो, तो वहाँ पर वो क्या करे, अपने आप को संयम से बरते, यानी कि वो अपने आप को कंट्रोल करके रखे। किस प्रकार से कंट्रोल करके रखे, जब वो मेंस्ट्रुएशन साइकिल में होगा, यानी कि कोई यदि महिला जो है, यदि वो मेंस्ट्रुएशन साइकिल है ना, मेंस्ट्रुएशन साइकिल उसका है, तो उसके दसवें से बारहवें दिन के पश्चात वो क्या करे, संभोग की क्रिया ना करे, ठीक है। इसके पश्चात क्या होगा, वो जो नया बेबी उत्पन्न होना हो वो नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो ये एक प्रक्रियाएं होती हैं। सेकंड में समझे बाह्य स्खलन, तो ये प्रक्रियाएं होती है बच्चों बाह्य स्खलन में यदि कोई स्त्री या पुरुष संभोग करना चाह रहा हो, यदि वो कर भी रहा हो, तो वो क्या करे, अपने शुक्राणुओं को यानी कि स्पर्म को न कि महिला के वेजाइना में न डालकर वो बाहर गिरा दे। तो ये होता है क्या, बाह्य स्खलन की विधि, ठीक है। थर्ड विधि है स्तनपान यानी कि अनार्तव। ये ऐसी विधि है बच्चों, इस विधि में क्या होता है, इस विधि के दौरान यानी कि अनार्तव आपके स्तनपान में क्या होता है, जो महिला होती है जो बच्चे को क्या करती है, फिट करा मतलब फीडिंग करवा रही है, दूध पिलाती है, ठीक है। जो माता होती है वो अपने बच्चे को क्या करती है, स्तनपान जो कराती है। ऐसी जो महिलाएं होती है लगभग वो स्तनपान को छः महीने तक कंटिन्यू जारी रखे, वो छोड़े ना। अगर वो छोड़ देगी तो उनका मेंस्ट्रुएशन साइकिल जो है स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इसके दौरान वो क्या है, स्तनपान कराते रहे अपने शिशु को, जिसके दौरान उनका मेंस्ट्रुएशन साइकिल रुक जाएगा, अर्थात अंडाणु बनने की प्रक्रिया वहां पर रुक जाएगी। इस प्रकार से भी आप जो संभोग की क्रिया को से बच सकते हैं, ठीक है। अंडाणु उससे नहीं बनेगा और आपका नया बेबी भी नहीं होगा। तो इस प्रकार से भी आप परिवार नियोजन यानी कि जन्म नियंत्रण को कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। आइए समझते हैं कृत्रिम विधि के बारे में समझें तो कृत्रिम विधि जो होती है इसके अंतर्गत जो है फर्स्ट है आपका क्या, मुख्य निरोधक गोलियां। इसको हम मुख्य भी बोलते हैं और इसी को हम मुख्य निरोधक गोलियां भी कहते हैं, ठीक है, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स। ये जो मुख्य विधि है या मुख्य विधि है, मुख्य निरोधक की जो गोलियां होती है वो क्या होता है बच्चों, ध्यान से समझेंगे। मुख्य निरोधक की जो गोलियां होती है महिलाएं जो हैं इनका यूज़ करती हैं। पहले के टाइम पे माला डी है ना, माला एन, ये सारी जो मेडिसिन आती थी जो महिलाओं के द्वारा यूज़ की जाती थी। ये जो महिलाएं होती थी बच्चों, इस माला डी या माला एन का सेवन करती थी और ये जो मेडिसिन होता था उसमें प्रोजेस्ट्रॉन एंड एस्ट्रोजन ये हार्मोन उस पर होता था, जिसके वजह से भी निषेचन की प्रक्रिया को रोका जा सकता है। यानी कि जो बेबी उत्पन्न होना हो वो नहीं होगा, निषेचन तो हो सकता है लेकिन आपका जो बेबी है उससे उत्पन्न नहीं होगा, ठीक है। तो इससे भी आप जन्म को कंट्रोल कर सकते हैं मुख्य निरोधक की गोलियां को। पहले खाते थे लोग, अभी थोड़ा सा कम कर दिए हैं, ठीक है। तो ये भी एक विधि होती है मुख्य निरोधक की गोलियां, ठीक है। इससे भी हम क्या कर सकते हैं, जन्म को नियंत्रित कर सकते हैं। क्लियर है। नेक्स्ट है आपका शुक्राणु व अंडाणु को निषेचन से रोकना। तो शुक्राणु व अंडाणु को निषेचन से किस किस विधि द्वारा रोका जा सकता है बच्चों, ध्यान देंगे। शुक्राणु व अंडाणु को एक मेथड होता है आई you C D, जिसे कहते हैं इंट्रायूटेराइन कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस कहते हैं, इंट्रायूटेराइन कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस कहते हैं। तो ये जो इंट्रायूटेराइन जो कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस होता है, एक प्रकार का डिवाइस होता है जिसको माता के गर्भाशय में रोपित किया जाता है, यानी कि वहां पर फिट कर दिया जाता है। इसे डायग्राम से समझें, ये है आपका कॉपरT, ठीक है, ये क्या है आपका कॉपरT है, ठीक। तो ये जो कॉपरT होता है अलग अलग टाइप के होते हैं, copper T two hundred, copper T आपके टू फिफ्टी हंड्रेड, यानी कि टू फिफ्टी, इस प्रकार से अलग अलग कॉपरT होते हैं। ये आयन रिलीज करते हैं जैसा हमको पता है, ठीक है। ये जो कॉपरT होता है माता के गर्भाशय में इस प्रकार से फिट कर दिया जाता है ताकि आपके यहाँ पर क्या बनता है, ओवम बनता है, अंडाशय में अंडाणु बनता है, है ना। तो इस अंडाशय में जो अंडाणु बना हुआ है वो इस फैलोपियन ट्यूब में, है ना, इस अंडवाहिनी में निषेचन की प्रक्रियाएं होती है। शुक्राणु और अंडाणु यहीं पर तो मिलते हैं, ठीक है। नहीं पता तो आप ध्यान रखेंगे, शुक्राणु और अंडाणु जो है आपके फैलोपियन ट्यूब अर्थात एम्पुला इस्थमस जंक्शन के बीच में मिलते हैं, ठीक है। तो इस एम्पुलरी इस्थमस जंक्शन के बीच में मिलने के पश्चात निषेचन की प्रक्रियाएं होती है। तो अंडाणु तो आपका आ गया, ठीक है, लेकिन इस कॉपरT जो कि गर्भाशय में लगा है, इसके वजह से शुक्राणु जो है, जो शुक्राणु एंटर कर रहा है वो यहाँ एंटर नहीं कर पाएगा, अर्थात इसमें निषेचन की प्रक्रियाएं जो है नहीं हो पाएगी। क्या होगा, निषेचन की जो प्रक्रियाएं होंगी वो नहीं हो पाएगी, फलतः शिशु जन्म नहीं हो पाएगा, ठीक है, यानी कि दोनों युग्मक नहीं मिल पाएंगे, फर्टिलाइज नहीं कर पाएंगे और आपकी युग्मनज का भी निर्माण नहीं होगा। तो इस प्रकार से भी हम क्या कर सकते हैं, जन्म को कंट्रोल कर सकते हैं। तो कॉपरT टू हंड्रेड भी होता है, कॉपरT जो है टू फिफ्टी हंड्रेड भी होता है, अलग अलग टाइप के कॉपर जो आयन होते हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं कॉन्डोम। तो ये मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है, इसे पुरुषों के द्वारा यूज़ किया जाता है। ये एक पॉलीथीन छोटी सी एक झिल्ली के समान संरचना होती है जो इस प्रकार से हमें दिखाई देती है, है ना। इसे कौन यूज़ करता है, पुरुष के द्वारा इसे यूज़ किया जाता है ताकि जो शुक्राणु है अगर वो संभोग भी करना चाहता है तो जो उसका स्पर्म होता है वो क्या होता है, इस कॉन्डोम के अंदर में आ जाते हैं इस प्रकार से, ठीक है। इस प्रकार से क्या होगा, जमा हो जाता है। यानी कि जब इसमें जमा हो जाएगा तो सीधी सीधी बात है कि निषेचन के दौरान अगर वो निषेचन प्रक्रिया कर भी रहा है, यानी कि फर्टिलाइजेशन यानी कि संभोग की प्रक्रिया हो भी रही है, तो ये जो शुक्राणु जो होता है, ये जो शुक्राणु होता है इस आपके गर्भाशय में नहीं जा पाएगा, ठीक है, वो यहीं एकत्रित हो जाएगा, गर्भाशय में एंटर नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो ये भी होता है कॉन्डोम, जो जिसको इसके बारे में तो हर किसी को नॉलेज होता ही है, और जिसको नहीं है वो ध्यान रखेंगे, ठीक। नेक्स्ट है, नेक्स्ट आप देखते हैं वसेक्टमी के बारे में। वसेक्टमी ये क्या होता है बच्चों? वसेक्टमी जो होता है अर्थात वासा डिफरेंस, शुक्रजनक नलिका के बारे में बात हो रही है। यानी कि अगर हम पुरुष के नर जननांग का स्ट्रक्चर देखें यानी संरचना देखेंगे तो वहाँ पर शुक्रजनक नलिका होती है जो शुक्राणु का निर्माण करती है, ठीक है। तो ये है आपका क्या है, ये नर जनन तंत्र का ये डायग्राम है। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे वासा डिफरेंस, ठीक है। वासा जो डिफरेंस होता है यानी कि शुक्रजनक नलिका होती है, इसमें क्या करते हैं, इस शुक्रजनक नलिका को काट कर बांध दिया जाता है। देखिए काट कर क्या किए हैं, इसको बांध देते हैं ताकि शुक्राणु जो है बनने के पश्चात आपके अंडवाहिनी तक ना पहुंच सके, ठीक है। अंडवाहिनी तक नहीं पहुंचेगा तो निषेचन की प्रक्रियाएं भी नहीं होगी। ये पेपर में बहुत भी पूछा गया है, ये आपके ट्वेल्थ एग्जाम में भी ये वसेक्टमी और ट्युबेक्टॉमी के बारे में बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है और नॉलेजेबल भी चीज़ है, तो इसे ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। कैसे ध्यान रखेंगे, जब वा, ये वसेक्टमी एक ऐसी विधि होती है जिसमें वासा यानी कि नर जनन तंत्र में जो शुक्रजनक नलिका होती है इसे काट कर बांध दिया जाता है ताकि निषेचन की प्रक्रियाएं ना हो, अर्थात शुक्राणु और अंडाणु ना मिल सके, और नहीं मिलेगा तो सीधी सीधी बात है इसमें जायगोट नहीं बनेगा, नहीं बनेगा तो कोई भी संतान उत्पन्न नहीं होगा। तो जन्म नियंत्रण की ये भी एक विधि होती है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं ये है आपका क्या, ट्युबेक्टॉमी। ये ट्युबेक्टॉमी क्या होता है बच्चों? ट्युबेक्टॉमी जो होता है अर्थात फैलोपियन ट्यूब की बात हो रही है। ये है आपका क्या, मादा जनन अंग, ठीक है। अब मादा जनन अंग को अगर ध्यान से आप देखोगे तो यहाँ पर आपको यहाँ ओवरी दिखाई दे रहा है, ओवरी के अंदर में अंडाणु बनता है, ठीक है। अब ये जो अंडाणु होते हैं, एक ही बनता है ना, ध्यान रखेंगे, ठीक। ये अंडाणु बना और ये अंडाणु बनने के पश्चात ये फैलोपियन ट्यूब में एम्पुला इस्थमस जंक्शन के बीच अंदर जाएगा, यानी कि नली के बीच में जाएगा, एम्पुला इस्थमस जंक्शन के बीच में, जहां पर निषेचन की प्रक्रियाएं होती है। तो अब क्या करेंगे, इस ट्युबेक्टॉमी में फैलोपियन ट्यूब को काट कर बांध दिया जाता है। किसको बांध देंगे? फैलोपियन फैलोपियन ट्यूब को काट कर बांध दिया जाता है। अब बांधने के पश्चात सीधी सी बात है, जब यहाँ पर स्पर्म एंटर करेगा तो ये तो कट गया है, तो ये एम्पुलरी इस्थमस जंक्शन के बीच तो जा नहीं सकता, तो अंडाणु तो यहीं पर रहेगा। तो जब यहाँ पर जा ही नहीं सकता तो सीधी बात है शुक्राणु और अंडाणु तो मिलेंगे ही नहीं, और मिलेंगे ही नहीं तो फर्टिलाइज करेंगे कैसे, है ना। तो फर्टिलाइज नहीं हो पाएगा, जिसके पश्चात जायगोट का निर्माण नहीं होता और संतान उत्पन्न नहीं होता। तो ये भी एक जन्म नियंत्रण की एक विधि होती है, ठीक है। I hope ये आपको समझ आ गया होगा। लास्ट है आपका एक और बच गया हमारा, जिसको हम कहते हैं चिकित्सकीय गर्भ समापन। चिकित्सकीय यानी कि MTP जो होता है, मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी जो होता है, ध्यान रखेंगे मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी जो होता है बच्चों, MTP, जो MTP होता है या मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी होता है, ये कोई एकदम बहुत बड़ा चीज़ नहीं है, इसे हर कोई जानता है। इसे हम कहते हैं आसान भाषा में एबॉर्शन कहते हैं। एबॉर्शन जो होता है यानी कि चिकित्सीय गर्भ समापन होता है, ये गवर्नमेंट यानी कि चिकित्सा जो होते हैं, ठीक है, जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल होता है वहाँ फ्री में हो जाता है। एबॉर्शन की प्रक्रियाएं जो होती है महिलाएं करती है। महिलाएं जो होती है वो अगर उनको बेबी नहीं चाहिए तो वो क्या करती हैं, अबॉर्शन करवा देती हैं और बच्चा गिरवा देती हैं। तो उनको जिनको जन्म नियंत्रण करना है तो ये भी एक विधि अपना सकता है, ठीक है। तो ये है आपका क्या, ये है आपका परिवार नियोजन या परिवार कल्याण की या जन्म नियंत्रण की विधि अलग अलग टाइप से होती है। इसको जन्म को कैसे नियंत्रित कर सकते हैं। अब परिवार नियोजन को परिवार कल्याण विभाग के नाम से भी जाना जाता है, याद रखेंगे परिवार कल्याण विभाग के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, इस नाम से भी इसे जाना जाता है। I hope ये आपको मज़ेदार लगा होगा, आपको बहुत अच्छे से समझ आया होगा, इंटरेस्ट के साथ आया होगा। आप दूसरों को भी शेयर इसे कर सकते हैं और ये आपके लिए मज़ेदार होगा और दूसरों को भी लिए। ठीक है, चलिए चलते हैं। I hope बच्चों ये चीज़ें आपको समझ आई होंगी, आप मेरे से अच्छे से पढ़ रहे होंगे, समझ रहे होंगे। तो बच्चों इसी तरीके से आप मेरे साथ जुड़े रह सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, गूगल प्ले पर जाइए, वहाँ पर ABHIPSA एप्लीकेशन है, आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं, आप वहाँ से कोर्सेज को खरीद सकते हैं। साथ ही साथ आप W W W dot Abhipsa dot in पर भी जा करके कोर्सेज को परचेस कर सकते हैं। बच्चों इस तरीके से कोर्सेज खरीदने के लिए, मेरे द्वारा जो पढ़ाए गए कोर्सेज खरीदने के लिए आप मेरा जो ये कूपन कोड है सी एच वाई हंड्रेड पर उसमें आप अप्लाई करें, जिससे आपको टेन परसेंट की छूट प्राप्त हो जाएगी। अधिक जानकारी के लिए आप double eight two one triple zero nine eight seven पर भी जाकर आप अधिक जानकारी ले सकते हैं। I hope आपको समझ आया होगा। धन्यवाद।